हेलो दोस्तों, मेरा चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको railway ALP And Technician 2018 के एग्ज़ाम में आए हुए जनरल साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराता हूँ, जो शिफ्ट वाइज दिए हुए हैं। ये question NTPC, group D, railway, SSC के सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और इन्हें देखना न भूलें। चलिए, आज का पहला क्वेश्चन है, सर्च लाइट का परावर्तक कौन सा है? तो इसका आंसर होगा अवतल दर्पण। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? क्लोरीन। किस अभिक्रिया द्वारा उच्च प्रतिक्रिया वाली धातुओं का निष्कासन होता है? इलेक्ट्रोलिसिस। उस धातु का नाम बताएं जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है, तो वो है सोडियम। कौन सा एक सेप्रोट्रॉफ है? तो वो है कुकुरमुत्ता। संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो इसका आंसर होगा द्रव्यमान और वेग। एन एच फोर का होल ट्वाइस एस ओ फोर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? इसका आंसर है फिफ्टीन, पंद्रह। ऑक्टेक्स वर्गीकरण के न्यूलैंड्स लॉ में कौन सा अंतिम तत्व है? इसका आंसर है थोरियम। प्रतिरोध की एसआई इकाई है, तो इसकी एसआई इकाई क्या है? ओम। चलिए सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन, यदि आप एक दर्पण में देखते हैं और पाते हैं कि छवि आपका परावर्तन आपसे छोटा है तो दर्पण का प्रकार है, तो इसका आंसर क्या होगा? उत्तल दर्पण। खाद्य पदार्थों में दुर्गंध आने का मुख्य कारण वसा और तेलों का क्या होता है ये? इसका आंसर होगा ऑक्सीकरण। थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? इसका आंसर होगा आयोडीन। एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किस कारण बढ़ता है? तो इसका आंसर होगा लेटरल मेरिस्टेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी गैस बायोगैस संयंत्र में उत्पन्न नहीं होती है? तो इसका आंसर होगा कोबाल्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्लोरीन गैस का उपयोग निम्न में से किसके निर्माण में किया जाता है? तो इसका आंसर होगा ब्लीचिंग पाउडर। यदि क्रिप्टॉन की परमाणु संख्या छत्तीस है तो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, तो इसका आंसर होगा दो आठ अठारह आठ, इसी क्रम में ये होता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का एक फॉर्मूला है टू एन स्क्वायर, इसके अनुसार से ये भरे जाते हैं। चलिए थर्ड शिफ्ट के क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? रसवेदी अभिग्राहक, इसका आंसर हो जाएगा। सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण कांस्टेंट जी के मूल्य की खोज किसके द्वारा की गई? तो इसका आंसर होगा आइजैक न्यूटन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसकी प्रक्रिया में लोहे को जस्ता की एक कोटिंग द्वारा संरक्षित किया जाता है? तो वो किसकी प्रक्रिया होती है? गैल्वेनाइजेशन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ऊपर उठाए गए हथौड़े के पास क्या होता है? तो उसमें क्या होता है? स्थितिज ऊर्जा। ऊपर उठाया गया हथौड़ा या कमान से खींचा गया तीर, उसमें सब में क्या होती है? स्थितिज ऊर्जा होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जब हम आवधिक तालिका के समूह में नीचे जाते हैं तो क्या होता है? तो उसमें क्या इसका आंसर हो जाएगा, सेल की संख्या बढ़ जाती है। दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच कितने से कम होता है? पाँच पॉइंट पाँच से। अगला क्वेश्चन है, एक एल्कोहल का क्वथनांक अठहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड है, केल्विन पैमाने पर तापमान कितना होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ इक्यावन केल्विन। अपने बाएं हाथ में पेन को पकड़कर एक व्यक्ति अपना प्रतिबिंब शीशे में देखता है तो पेन दाएं हाथ में दिखता है, इसका कारण क्या है? पार्श्व व्युत्क्रम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो यह किस दिशा में मुड़ती है? अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ जाती है, इसका ये आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन परमाणु होते हैं। ओजोन का सूत्र क्या है? O three. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गतिज ऊर्जा। किसके बहु विखंडन द्वारा उत्पन्न होता है? वो क्या होता है? प्लाज्मोडियम।
ठीक है, इसका ये आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए निम्न में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन देखिए, साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा निम्न में से किसका रूप नहीं होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा रासायनिक ऊर्जा। कौन सा एक परजीवी के रूप में पौधे से पोषण प्राप्त करता है? इसका आंसर हो जाएगा कस्क्यूटा। अगला क्वेश्चन है, कौन फूल के केंद्र में मौजूद होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंडप यानी कार्पल। चलिए अगला क्वेश्चन है, व्यवस्थित वस्तुओं की वो प्रवृत्ति जो उसे स्थिर या समान गति से गतिमान रहने के लिए प्रवृत्त करता है क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा जड़त्व। प्रोपेन का आणविक सूत्र है, प्रोपेन का आणविक सूत्र क्या है? C three H eight. Helium को छोड़कर सभी नोबेल गैसों के बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आठ इलेक्ट्रॉन। अगला क्वेश्चन है, फूलों वाले किस पौधे में पत्तियों के मार्जिन के दरों में कलियां पैदा होती हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रायोफाइलम। रासायनिक गुणों में से मेंडली ने कौन से तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया? इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। चलिए अगली शिफ्ट दस आठ दो हज़ार अठारह की सेकंड शिफ्ट है ये। इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं। गति का पहला समीकरण किसके बीच संबंध दर्शाता है? वेग और समय। यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान होता है। इसका आंसर हो जाएगा अपने जीन का आधा हिस्सा। कौन सा जीव पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है? इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रा। गोलाकार दर्पण की प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को क्या कहा जाता है? पोल या ध्रुव। अगला क्वेश्चन है, पुरुष में प्राथमिक यौन अंग कौन सा होता है? इसका आंसर हो जाएगा वृषण। निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? इसका आंसर हो जाएगा, चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन इंटू दस पे, ये गलत लिखा हुआ है, तीन इंटू दस पे आठ की घात मीटर पर सेकेंड होगा। ठीक है, इस पर ध्यान न दें, ये गलत है।
यह है इसका आंसर। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से मानव मस्तिष्क का वह हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अग्र मस्तिष्क। जब मैग्नीशियम रिबन हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? इसका आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, न्यूटन द्वारा गणित की शाखाओं में से किसका आविष्कार किया गया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गणना। एक मिश्र धातु किसका एक उदाहरण है? ठोस विलयन। ठीक है, तो ये रहे आज के क्वेश्चन। तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आगे भी जनरल साइंस के क्वेश्चन लाता रहूँगा मैं। ठीक है, thank you दोस्तों।